रोजाना रासी फल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें नमस्कार दोस्तों जे मातादी स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में या समय जिनका भी बड़ी है या फिर मैरे जनवर्सरी है उन्हें हमारी और से धेर सारी सुब काम नाएं आप दिन लुगों ने राज चोगों ने तरक्की करें दोस्तों आईए यहां जानती है कीन राज़ी के जातकों को लाब होगा और किने मिलेगी खुश ख़वरी आज भगवान सिव जी की किर्फा कीन राज़ी जातकों पर होगी और कैसा रहेगा आज का दिन आईए यहां जानती है सौमवार 14 जुन 2021 को आपका दैनिक राज़ी फल कैसा रहेगा किने मिलेगी शफलता और कौन से जातक रहेंगे दिक्कत में आईए यहां जानती है और आज आपकी गरहों की स्थती कैसी रहेंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन सभी का असर आपके रासी पर क्या होगी चलिए हम पूरी विस्तार से जानेगे आप इस वीडियो को मिस बिलकुल भी ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें जिने वीडियो के अंत में काफी अच्छे विचार दिये गए हैं आप जरूर देखिएगा आपको काफी अच्छा लगेगा चलिए वीडियो सुरू करने से पहले जान लेते हैं आज के पंचांग के वारे में आप से छोटा सा रिक्वेश्ट है कि अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके हम से जुड़ जाईए ताकि आपकी रासी से जुड़ी सभी महत पुन जानकारियां आपको समय समय पर मिलती रहे 14 जुन 2021 दिन आज सौमवार का है और जेश्ट मास के सुकल पक्ष की चतूर्थी तिथी बन रही है यह रात्री के 10 बज कर 34 मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांद सुकल पक्ष की पंचमी नामक तिथी प्रारम हो जाएगी नक्षत्र रहेगी पूस्ची नक्षत्र यह रात्री के 8 बचकर 36 मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांद आज से लेशा नमक नक्षत्र प्रारम हो जाएगी योग की बात करें तो धुरूव नमक योग बन रही है यह सुबह के 9 बचकर 27 मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांद व्यागात नमक योग प्रारम हो जाएगी आज का सूरी उदे का समय यह सुबह के 5 बचकर 44 मिनट पर होगा और सुर्यास्त होगा ठीक साम के 7 बचकर 9 मिनट पर सूरी रासी ब्रिस्तव रासी रहेगा और चंद्रमा आज करासी पर संचार करेगा अर्थात आज के दिन का सुब समय यहाँ दो पहर के 12 बजे से ठीक 12 बज कर 53 मिनट तक चलता रहेगा आज का राहुकाल का समय यहाँ सुब है के 7 बज कर 25 मिनट से लेकर ठीक 9 बज कर 5 मिनट तक चलता रहेगा याद रखिएगा दोस्तों राहुकाल के समय किसी भी तरह के नए और सुब कारी के शुरुवात आप बिल्कुल भी ना करें आन्य था विगन बाधाएं आ सकता है चलिए जानते हैं अब आपके देनिक राशी फल जी हाँ हम आपके देनिक राशी फल की बात कर रहे हैं मीन राशी जातकों को आज से मताना चाहेंगे आज आपका दिन शांदार रहेगा और बड़ी दिकतें दूर हो जाएगी हम आपको बता देनिक यह समय आर्थिक इस्तिति सुद्रेगी और लंबित काम पोरे होंगी हम आपको उता देनिक युवाओ को कामयाबी मिलेगी और जिम्मेदारी को पूरा करेंगे यह समय पार्टनर के साथ घुमने कहीं बाहर जा सकती है यह आपको बता देनिक इससे आपका धन लाब होगा हम आपको उता देनिक उधार की रकम वापस मिल सकती है और अपने धार होने से आपकी बजट विगट सकती है इसलिए थोड़ा सतर करें और खार्षों पर कंट्रोल रखें हम आपको तादे यह समय किसी मित्र की मदद कर सकती है और पूराने बीमारीस से राहत मिल सकती है हम आपको उता दें देखिए कोई अगर आपका कोई पूराना बीमारीस चल रहा था तो उससे आपको आज सराहत मिलेगे जी हाँ हमाइक उदादे फिलहाल किसी तरक की नए योजना नोव बनाए यह आपके लिए नुकसान होगा जी हाँ आपको उदादे नए दोस्त बनेंगे और दिन चरिये में परिवर्तन लाने का प्रयास करें यह आपके दोस्तों अगर आप भगवान भोले नात का सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर कर दें और शाथ ही सच्चे मंद से जय भोले नात ओम नमस शिवाय लिख के सावित कर दें ताकि भगवान भोले नात का किरपा आप पर बनी रहे और आपका दिन सुब रहे धन्यवाद